तो हेलो गाइज आज की इस न्यू ब्लोग पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है तो आज के आज मैं आ चुका हूँ अपने खेतों में और सुबह के बजरें हैं दस तो आप लोग देख रहेंगे कितना क्लियर दिख रहा होगा क्योंकि दूप इतना तेज है कि इतन नहीं पांगो क्योंकि ना टेंपरेचर इतना बढ़ रहा है 36 डिगरी चले जा रहा है जिसकी विज़े से पसीना चुट जा रहा है और आज है 19 जून और अभी तक मौन्सून का कोई आता पता नहीं है जिसके कारण यह जो जमीन है यहाँ पानी नहीं है और वहां धान का नरसरी तैयार किया जा रहा है लेकिन धान का जो नरसरी है वहां भी पानी की कमी हो रही है क्योंकि जो दान का जो नरसरी है उसको हमने तैयार किया था नदी की पानी से गुरिया बाहर जो नदी है अपना छोटा सा नाला है जो नदी नाला है जो भी बोलते हो वहां से हमने तईयार किया है ये नर्शरी तयार खेर रख था लेकिन उजों नदी है वहां पर भी पाणी पूरी तरह से शूक चुका है और पानी नहीं यह वहां पर भी दिखते हैं कब भायेहां मॉंसुन मॉंसुन की इंतजार में कि हम सभी हैं क्योंकि आज तक पानी होती थि कुछ साल पहले लेकिन अभी बढ़ते समय के साथ समस्याई भी कही जदा बढ़ती जारी है Nak meer यूकर नधि करे रही है नदियु में पानी सुक्र हैं और हमारे गाउं के पानी कमी नहीं जारहा है च्छोड़ों उसकी बात कभी और कर लेंगे लेकिन अभी जो खेत का बात में करने जा रहा हूं यह बहुत गंबिर समस्या है यह च्छोटा-मोटा समस्या नहीं है क्योंकि गौर कीजिएगा क्योंकि पहले के जो समय में धान जो पारम पर एक जो खेती है अपना जो बरसाद की मौसम में जो हमारे चत्यदगर पे जो दान का खेती जो करते हैं हम तो समय पे होता था सिस्टमेटिक से होता था समय पे लोग बीजबुआई करते थे और समय पे दान कटाई होता था समय पे दान रुपाई होता था सब चिस सिस्टम से होता था क्योंकि समय पे सब कुछ होता था समय पे बारिस आता था सहीं मात्रा में आता था सहीं जितना होना चाहिए बारिस उतना होता था लेकिन अभी बढ़ते समय के साथ साथ बारिस सहीं समय पे आने रहा है और जिसकी विज़े से हम किसान ज्यादा परिशान है क्योंकि हमारा जो पेट चलता है हमारा जो दर्ती माता है इससे ही हम चलते हैं जब खेट नहीं होगा पसल नहीं होगा तो खाएंगे क्या आ और खिशान तो पूरी तारह निर्वबर रहते हैं खेती पर है ना तो जब बारिस होगा नहीं तो केती कहां से होगा और जब पसल होगा नहीं तो खाएंगे क्या है ना तो आपको क्या लगता है ये जो समस्या है किस वज़े से हो रहा है अपनी राय मुझे कमेंट करके बताना जरूर से तो मेरा मानना ये है कि करी ना करी हम मानवों का ह हम लोगों का ही गल्ती है कैसे बारिस नहीं होने का कारण हम कैसे है या आप यह सोचे रहोंगे तो कई ना कई प्रकृति के साथ याने परेवरन के साथ कई ना कई छेड कानी होई रहा है अभी आहली में हस्देव जो जंगल है वहां जो जंगलों की पेड़ों की जो कटाई ह लेकिन आपकि जहां पेडों की वह चनले हैं ब yapıl कि जनमीन भी घंद कुरinté है परवाई ऊपर वाले सीस्टेमेटिक से हमें brain कुछ दिया है लेकिन हम कुछ चीज का हुपयोग से संधı तरीके से हम कर नहीं है क्योंकि प्रकृति को हम छेड़का नीं करते ही जा रहे हैं वैसी पर्यावरण को दूशी तो करी रहे हैं और कोस्ते हैं उपर वाले को तो गल्ति किसका है हम सभी का है तो हम सब का फर्ज है कि आने वाले समय को अगर हमें अच्छा बनाना है अच्छा देखना है आने वाले फिड़ी को पिड़ी को सही रहां पे ले जाना है तो हमें बदलना होगा और अपने प्रकृति को बचाना है तो माने सब भेता को बचाना है तो अपने आपको बदलना होगा तब प्रकृति अपना कहर दिखा रहा है अपना रूप दिखा रहा है कि सुधर जाओ इनसानों वरना तुमारी खैर नहीं ये तो दिखाई रहा ये उधारण आप सब के सामने हैं लेकिन आप सब गौर करें या नहीं ये मुझे पता नहीं और आज है 19 जून लेकिन बारिस है हु हुआ नहीं है इसके वज़े से धान भी अंकुरण हुआ नहीं है 19 जून होने जाए आज और कई लोग तो यह हमारी चेतर में जो नदी नाला जो है गुरे बाहर नदी वहां के जो पानी था थोड़ा बहुत उससे जो सीचाई करके अपने खेतों में नरसरी तयार कर चुक मौनसुन आएगा समय पे यह इंतजार था लेकिन अब तक आया नहीं है कहीं किसान तो मौनसुन की इंतजार में अपने खेतों को खेतों में मतलब अभी जुताई तक नहीं किये हैं खेतों में खाद भिखरे नहीं हैं हल चलाये नहीं हैं क्योंकि अभी बारिस होगा नहीं होगा उन्हें संग का है कि इस साल क्या होगा बारिस होगा नहीं तो हम खाएंगे तो यार शुदर जावु इनसानों जब तक सुद्रों के नहीं भाईयों के और भेनों हमारे देश के हमारे प्रित्वी के हमारे जो मानो सब ब्यता के लोग सभी सुद्र जाओ भाईयों ये सब हमारे आही कईना के दुशकर्म है जिसका हमें फल मिल रहा है समय पर बारिश हो नहीं रहा है पानी की कमी हो रहा है अंगिनत दुशकर्म हम करते ही जा रहे हैं तो यार व्लोग को वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं तो ये तो रहा मेरे छेतर का समस्या जो बारिस हो नहीं रहा है खेतों में पानी नहीं है मैं कापी ज्यादा परिशान हूँ ना सिर्फ मैं ही परिशान हूँ मेरे चेतर की सभी किसान परिशान है आपके चेतर में क्या हाल है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना जरूर से तो दिजे इस भाई को विदाहा मिलते हैं नई टॉपिक के साथ ने अंदाज में न्यू व्लोग में नई वीडियो में जैहिन बंदे मात्राइब जैहिन बंदे मात्राइब